तो आज की इस वीडियो में पढ़ेंगे साथियों जो उमाशंकर जोशी है इनका जीवन परिचय। क्लियर साथियों? तो इस प्रकार यहीं पर आपको इस प्रकार समझाऊंगा कि आपको अच्छे से याद हो जाए और एक ही बार में आपको यहाँ से याद हो जाए पाँच मिनट के अंतर्गत। तो देखिए इनका जीवन परिचय। तो इनका जन्म 21 जुलाई 1911 में उत्तर प्रदेश गुजरात के साबरकांठा जिले के छोटे से गांव बागाना में हुआ था। आपको यहाँ पर ध्यान रखना है जो इनका जन्म, पहले तो आपको जन्म याद रखना है कहाँ हुआ और कौन से गांव और कौन से जिले में हुआ, जिसमें आपकी दो से तीन लाइन क्लियर हो जाएगी साथियों। तो आप देखोगे इनका जन्म 21 जुलाई 1911 को उत्तर प्रदेश गुजरात के साबरकांठा जिले के छोटे से गांव बाघन में हुआ था। आप देखोगे कहाँ हुआ था इनका देख लिया अच्छे से। आगे की चर्चा करोगे तो इनकी प्रारंभिक क्या करे, क्या है इनकी प्रारंभिक शिक्षा कहाँ हुई थी? इनकी प्रारंभिक शिक्षा घर पर ही हुई थी। कहाँ था इनका घर? गुजरात में था। गुजरात बीके कॉलेज में प्रवेश लिया था। कब लिया था? यहाँ पर उन्नीस सौ उनासी में वहाँ संत निकेतन के विश्वविद्यालय के लिए कुलपति नियुक्त किए गए थे। मतलब आपको आराम से याद करना है साथियों। आप देखोगे पहले तो इनका जन्म देख लेना कहाँ हुआ कहाँ नहीं हुआ, कौन से जिले कौन से गांव में हुआ, इनका माता पिता का नाम और इन्होंने कहाँ से शिक्षा प्राप्त की, ये मेन आपको टॉपिक रहने वाले। तो इनका जन्म 21 जुलाई 1911 उत्तर प्रदेश गुजरात के साबरकांठा जिले के छोटे से गांव बाघना में हुआ था। इनकी प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा कहाँ से कोई की थी? घर से की गई थी। मतलब आपके जो जन्म कहाँ होता गुजरात से ही हुआ था। आगे चलकर इन्होंने बीके कॉलेज में प्रवेश लिया। मतलब बीके कॉलेज में ना आगे जैसे ये बड़े हुए इन्होंने क्या बीके कॉलेज में प्रवेश किया और उन्नीस सौ उनासी में वह शांति निकेतन के विश्वविद्यालय के कुलपति नियुक्ति किए गए थे। मतलब जो आपका यहाँ पर कब कौन सी विश्वविद्यालय, निकेतन, शांति निकेतन, शांति निकेतन क्या किए गए, कुलपति नियुक्ति किए गए थे। मतलब इन्हें एक पद मिल गया था। कब मिल गया था? उन्नीस सौ उनासी में। क्लियर है साथियों, नियुक्ति किए गए थे। और यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर 19 दिसंबर, मतलब 19 दिसंबर 1988 में इन्होंने अंतिम सांस ली। मतलब इनकी मृत्यु हो गई। कब हो गई इनकी मृत्यु? उन्नीस सौ अट्ठासी में। मतलब 1990 में क्या किए थे, शांति निकेतन के क्या विश्वविद्यालय नियुक्त किए गए थे। उसके यहाँ पर कम से कम 9 साल बाद इनकी मृत्यु हो गई। क्लियर साथियों, तो इनका जीवन परिचय आपको समझ में आ चुका होगा। एक बार और पूरा देख लेते, रिपीट कर देते हैं, अच्छे से आपको और समझ में आ जाएगा। तो इनका जन्म 21 जुलाई 1911 को उत्तर प्रदेश गुजरात के साबरकांठा जिले के छोटे से गांव बागना में हुआ था। इनकी प्रारंभिक शिक्षा जो दीक्षा कहाँ पर की गई थी? घर पर ही की गई थी।
एवं गुजरात बीके कॉलेज में प्रवेश लिया और उन्नीस सौ उनासी में कहा शांति निकेतन विश्वविद्यालय के कुलपति नियुक्त किए गए थे। और 19 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस में उमाशंकर जोशी ने क्या की, अंतिम सांस ली। क्लियर साथियों, आगे इनकी जो रचना वो भी आप इसमें देख लीजिएगा। रचना देखोगे तो विश्व शांति, मतलब इन्होंने कहा शांति, गंगोत्री, निशाह, वसंत, वर्षा, आपको इनको रचना याद कर लेनी है। आगे देखोगे आप भाव पक्ष, तो भाव पक्ष भी मजेदार है इनका, कैसे आपको यहीं पर याद हो जाएगा, इस तरह बताऊंगा। उमाशंकर जोशी ने अपने कार्य में कृति को अद्भुत वर्णन किया है, मतलब जो कृतियां है उनको क्या किया, अद्भुत वर्णन किया, मतलब अद्भुत कैसा, बहुत ही चमत्कारी आप समझ सकते हो। उमाशंकर जोशी ने अपने कार्य में प्रकृति का अद्भुत उपयोग किया तथा वह मानवता की उपासना के संचेतक साहित्यकार रहे। मतलब मानव उपन्यास जो थे उपासना के सचेत साहित्यकार थे। क्लियर है, एक बार और देख लीजिए भाव पक्ष। तो उमाशंकर जोशी ने अपने कार्य में प्रकृति का अद्भुत वर्णन किया है तथा वह मानवता की उपासना के सचेत साहित्यकार थे। क्लियर है, आपको इसे याद कर लेना। आगे आप देखोगे भाव पक्ष के बाद इनका कला पक्ष देख लीजिए, इनका देख लीजिए कला पक्ष देख लीजिए। तो उमाशंकर जोशी मूलतः गुजरात भाषा के कवि है, मतलब का कौन से कवि है, कौन सी भाषा के कवि है, गुजरात भाषा के, मतलब कौन से, उमाशंकर जोशी मूलतः गुजरात भाषा के कवि हैं तथा इनकी कविता में खड़ी बोली प्रधान है, मतलब खड़ी बोली प्रधान है। दो चीजें आपको याद रखना, उमाशंकर जोशी मूलतः किस भाषा के हैं, गुजरात भाषा के कवि है, तो इनकी कविता में क्या खड़ी बोली की प्रधान है। इन्होंने अधिकांश इन्होंने अधिकांश अपनी कविता में किसका उपयोग किया गया है, यहाँ पर प्रतीकात्मक शैली का उपयोग किया है तथा साथ ही साथ छंद योजना योजनाओं का सुंदर प्रयोग किया गया है। मतलब क्या किया गया है उन्होंने आपकी जो कविता में क्या किया गया, अपनी कविता में प्रतीकात्मक शैली का उपयोग किया गया तथा साथ ही साथ छंद योजना एवं योजना का सुंदर प्रयोग किया गया है। साथियों अब इनका जो लास्ट रहा है साहित्य में स्थान, वो अच्छे से देख लीजिएगा और आपका यहाँ पर उमाशंकर जोशी का जो है वो कवि परिचय यहाँ पर आपका क्लियर हो जाएगा। साहित्य में स्थान उमाशंकर जोशी जी का साहित्य में क्या है, विशिष्ट स्थान है। सभी का यहाँ पर ऐसा आपको लिखना है कि उमाशंकर जोशी का साहित्य में विशिष्ट स्थान है।
इनके द्वारा रचित रचनाओं द्वारा ये हमारे लिए सदा ही क्या रहेगा, स्मरणीय रहेगा, मतलब हमेशा के लिए हमें याद रहेंगे। क्या है तो एक बार और पूरा, उमाशंकर जोशी जी का साहित्य में विशिष्ट स्थान है। इनके द्वारा रचित रचनाओं के द्वारा ये हमारे लिए सदा ही क्या रहेगा, स्मरणीय रहेगा। क्लियर है साथियों? तो अच्छे से यहाँ पर कवर हो चुका होगा मेरे हिसाब से। देखना है आप देख लीजिए साथियों, मैंने आपको जो उमाशंकर जोशी का जो जीवन परिचय वो अच्छे से बताया है, मेरे हिसाब से आपको याद भी हो चुका होगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए, और चैनल पर नए हो तो अपने सब्सक्राइब कर लिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, तथा और आपकी जहाँ पर आपकी व्याकरण उससे रिलेटिव और क्वेश्चन यहाँ पर आपको प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। और किसी भी सब्जेक्ट में दिक्कत हो तो बेझिझक होकर कमेंट कीजिए, उसका आपको यहाँ पर आंसर किसी चैनल पर प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो मिलते हैं इसके अगले वीडियो में, जब तक के लिए दोस्तों अच्छे से मेहनत कीजिए और अच्छे से परसेंट बनाने की कोशिश कीजिए।